हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ घर बैठे ऑनलाइन learner licence बनवाने के बारे में। आप bina rto गए learner licence के लिए कैसे आवेदन करेंगे, इसकी पूरी आवेदन प्रक्रिया क्या है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप आधार ऑथेंटिकेशन के थ्रू learner licence बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको rto जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये सर्विस किन किन स्टेट में उपलब्ध है, कैसे आपको चेक करना है इस वीडियो में, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आप learner licence ऑनलाइन आवेदन कर सकें। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आ जाएंगे परिवहन डॉट जी ओ वी डॉट इन की वेबसाइट पे और यहाँ होम पेज पर ही ड्राइवर लाइसेंस learner licence के विकल्प पे हम क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे एक नया पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ आप सिलेक्ट स्टेट के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं अप्लाई learner licence का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो अब आपने इस पे क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों, अब आपकी स्क्रीन पे इस तरह के ये छः स्टेप्स आ जाते हैं। अगर ये छः स्टेप्स आपको दिखा रहा है और इसमें अगर आपको छठवें स्टेप्स में स्लॉट बुक करने का ऑप्शन अगर आपको दिखता है तो यानी कि आपके स्टेट में ये सर्विस जो है उपलब्ध नहीं है, घर बैठे वाली जो सर्विस है learner licence बनवाने की। अगर आपको ये छः स्टेप्स दिखते हैं कि जैसे कि fill application detail, upload document, upload photo and signature, fee payment, verify the pay status and print receipt, अगर आपको ये छः ऑप्शन दिखाता है तो इसका मतलब ये है कि ये सर्विस आपके स्टेट में अवेलेबल है। अब दोस्तों, इसे कंटिन्यू कर लेंगे। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको कैटेगरी सिलेक्ट करने को बोलेगा, तो यहाँ पे आप इनमें से जो भी कैटेगरी आपकी है उसे सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आपकी यहाँ पे कोई और कैटेगरी नहीं है तो जनरल आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसे सबमिट करके आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे अब आपकी स्क्रीन पे दो ऑप्शन आ जाते हैं। एक ये कि जो आवेदन करता है उसके पास आधार कार्ड है, आधार नंबर है, और दूसरा कि वो बिना आधार नंबर के आवेदन करना चाहता है। तो इनमें से दोनों में आप क्लिक कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे आधार नंबर डालने पे ये फ़ायदा रहेगा कि आपका जो फ़ोटो है और जो कुछ और डिटेल्स हैं वो खुद ब खुद फॉर्म में भर के आ जाती हैं। अगर आप सेकंड वाला ऑप्शन जो विदाउट आधार नंबर का है उसको क्लिक उसको करते हैं तो आपको मोबाइल नंबर देने के बाद फॉर्म में कुछ डिटेल्स जो है मैनुअली भरनी होती है। तो यहाँ हम आधार नंबर वाले विकल्प पे क्लिक कर देते हैं और इसे सबमिट कर देते हैं। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको आपका आधार नंबर भरने को बोला जाएगा और ओटीपी जनरेट करने को बोला जाएगा। तो आप आधार नंबर भरेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। ओटीपी भरने के बाद आप सभी जो यहाँ पे चेक बॉक्स हैं इन पे क्लिक करेंगे और ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे इस तरह का ये एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। इसमें आप देख सकते हैं एप्लीकेंट का नाम और उसका जो डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, कुछ कुछ डिटेल्स हैं वो इसमें खुद ब खुद आ जाती हैं। अब यहाँ पे दोस्तों आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों नेक्स्ट पेज पे आपकी स्क्रीन पे ये पेज खुल जाएगा। यहाँ आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद rto ऑफिस सेलेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों इस फॉर्म में बाकी की जो मांगी गई जानकारी है हम वो भर लेंगे, जैसे क्वालिफिकेशन वगैरह, ब्लड ग्रुप वगैरह और एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर वगैरह और इमरजेंसी मोबाइल नंबर वगैरह, इस तरह के जो डिटेल्स इसमें मांगी गई हैं जो कि कंपलसरी हैं, जिनमें कि स्टार लगा हुआ है, वो सारी डिटेल्स हम इसमें भर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपकी स्क्रीन पे आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस की दो यहाँ पे कॉलम आ जाते हैं। इसमें आपने अपना जो एड्रेस है वो भर लेना है। इसके बाद नीचे आपको आपका जो लाइसेंस है उसके उसको चूज़ करना है कि आप कौन सा लाइसेंस बनवाना चाहते हैं। टू व्हीलर लाइसेंस बनाना चाहते हैं या फोर व्हीलर बनवाना चाहते हैं, लाइट मोटर व्हीकल का बनाना चाहते हैं, ट्रांसपोर्ट वाला बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको वो ऑप्शन मिल जाते हैं, उनको आपने सिलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप अपना लाइसेंस की कैटेगरी यानी कि लाइट मोटर व्हीकल बनाना चाहते हैं या टू व्हीलर या फोर व्हीलर बनाना चाहते हैं या ट्रांसपोर्ट वाला बनाना चाहते हैं, कैसे वो सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो भी आप जो लाइसेंस बनवाना चाहते हैं, जैसे मोटरसाइकिल विद गियर या फिर मोटरसाइकिल नॉन गियर या फिर लाइट मोटर व्हीकल ट्रांसपोर्ट वाला, तो उस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो एरो बना हुआ है इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं ऐड करने के बाद इस बॉक्स में आपका जो लाइसेंस की जो कैटेगरी है, जैसे motorcycle with gear non transport, ये आ चुका है। तो इस तरह से इसमें आप जो भी लाइसेंस जो भी कैटेगरी का बनाना चाहते हैं उसको आप इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे। इसी के साथ में अगर आपको फोर व्हीलर का लाइसेंस बनवाना है तो यहाँ पे लाइट मोटर व्हीकल पे आप क्लिक करेंगे और इसे भी इसी तरीके से यहाँ ऐड कर देंगे। अब दोस्तों इसी के नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ये, क्या कभी आपका जो लाइसेंस है वो जो है कैंसिल हुआ है, तो यहाँ पे एक टिक बॉक्स आता है। अगर आपका लाइसेंस कैंसिल हुआ है तभी आपको इस पर टिक करना है। इसी के साथ में नीचे एक और ऑप्शन आपको मिलता है देखने को कि क्या कभी आपने किसी ड्राइविंग स्कूल से जो है गाड़ी चलाना सीखा है, तो यहाँ पे अगर आपने स्कूल से सीखा है जो ड्राइविंग जो सीखी है आप, आपने, तो यहाँ पे आप इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे, वरना आप इसे छोड़ देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे डिक्लेरेशन है कि अगर आपकी एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो यहाँ पे आपकी जो है ऑर्गन्स जो है डोनेट किए जाएंगे। तो इस पे अगर आप टिक करना चाहते हैं तो इस पे टिक कर सकते हैं, वरना इसे आप छोड़ सकते हैं। अब दोस्तों जैसे ही आप इसे सबमिट करेंगे तो आपके सामने एक डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाता है। इनमें आप सभी में नो सेलेक्ट करेंगे और सेकंड वाला जो ऑप्शन है केवल इस पर यस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इसे सबमिट कर देंगे। अब फिर से दोस्तों आपकी स्क्रीन पे इस तरह का एक पॉपअप मैसेज आएगा कि क्या आप अपनी एक्सीडेंटल डेथ के बाद अपने ऑर्गन्स डोनेट करना चाहते हैं, तो अगर आप करना चाहते हैं तो ओके कर देंगे, वरना इसे कैंसिल पे क्लिक कर देंगे। कैंसिल करने के बाद फिर से आप इसे ओके करेंगे। अब दोस्तों आपकी स्क्रीन पे इस तरह का ये देख सकते हैं एप्लीकेशन रेफरेंस स्लिप आ जाती है, जो आपका आवेदन है वो पूरा हो चुका है। अब इस पे जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ और डिटेल्स आ जाती हैं। यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसे डाउनलोड कर लेना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं इस पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपकी स्क्रीन पे आ जाता है और डाउनलोड हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे प्रिंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप पे आपने क्लिक करना है और इस स्लिप को भी आपने अपने पास डाउनलोड करके रख लेना है। अब दोस्तों उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपके जो स्टेप्स हैं फॉर्म भरने के, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं जो तीन स्टेप हैं ये कंप्लीट हो चुके हैं और जो पेमेंट का जो अभी स्टेप है वो अभी रह रखा है। अब दोस्तों यहाँ पे आप जैसे कि देख रहे हैं हमने कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करे हैं और कोई भी सिग्नेचर अपलोड नहीं किया है, क्योंकि दोस्तों ये हमारा आधार कार्ड से ऑथेंटिकेटेड हो रखा है, इसलिए ये कुछ भी हमें भरने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें यहाँ पे फ़ीस भरने के लिए इसे प्रोसीड पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपकी स्क्रीन पे इस तरह टोटल फीस जो है उसकी डिटेल्स आ जाती हैं कि क्लास ऑफ व्हीकल यानी कि किस लाइसेंस के लिए आपने आवेदन किया है और उसकी कितनी फ़ीस है, टोटल फीस यहाँ पे आ जाती है। इसी के साथ में नीचे पेमेंट ऑप्शन आ जाते हैं, पेमेंट गेटवे आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। पेमेंट गेटवे सेलेक्ट करते ही इसके बाद यहाँ पे आगे कैप्चा कोड है, ये कैप्चा कोड भरेंगे और उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर भी आपको देना है जिस पे कि आपकी पेमेंट डिटेल्स का मैसेज भेजा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पे नाउ पे आप क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों आपकी स्क्रीन पे टर्म्स एंड कंडीशंस का ये पेज आ जाता है। यहाँ पे आपने एग्री का जो चेकबॉक्स है इस पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपकी स्क्रीन पे पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप डेबिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग या भीम यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो जो भी ऑप्शन आप चुनना चाहें उस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पे डेबिट कार्ड से पेमेंट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर हम भरेंगे, साथ ही एक्सपायरी मंथ और सीवीवी और कार्ड होल्डर का नाम डालेंगे और पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे ही पेमेंट आपका पूरा हो जाता है तो यहाँ पे नया पेज खुल जाता है और यहाँ पे एक ऑप्शन है click here for print receipt, यानी कि जो पेमेंट आपने की है उसकी जो है रिसिप्ट आप डाउनलोड कर लें, उसके लिए ये ऑप्शन है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों ये इस तरीके की आपकी जो पेमेंट रिसिप्ट है वो आ जाती है, इसमें सारी डिटेल्स वगैरह है पेमेंट की। इसको दोस्तों आपको डाउनलोड कर लेना है और अपने पास सुरक्षित रख लेना है। अब दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे हम करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको चूज करनी है। ये कैलेंडर से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों जो आपकी एप्लीकेशन है वो पूरी तरीके से सबमिट हो चुकी है, अब कोई भी स्टेप बाकी नहीं रह रखा है। तो इसमें आप अपनी पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। साथ ही साथ इसमें जो आपका learner licence एप्लीकेशन है उसका स्टेटस भी नीचे आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेटस में आप देख सकते हैं एप्लीकेशन इज अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है। उसी के साथ में नीचे एक नोट भी लिखा हुआ आ रहा है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सारे अपलोड हो चुके हैं और जो आवेदन करता है उसको rto आने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ दोस्तों आपको अपना एप्लीकेशन नंबर जो है वो नोट कर लेना है। इसी की सहायता से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं और अपना Learner Licence भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों पंद्रह दिन के अंदर आपका Learner Licence बन जाएगा और ऑनलाइन ही आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। पंद्रह दिन के बाद दोस्तों फिर से आप इसी वेबसाइट पे आएंगे और यहाँ ड्राइवर्स लर्नर्स लाइसेंस पे आप फिर से क्लिक करेंगे। यहाँ फिर से दोस्तों आप उसके बाद अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको learner licence के मेन्यू में जाना है और प्रिंट learner licence के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज पे प्रोसीड पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और उसके बाद इसे सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपकी स्क्रीन पे आपका जो learner licence है वो आ जाएगा और उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप घर बैठे अपना ड्राइविंग learner licence के लिए अप्लाई कर सकते हैं और rto जाने की इसमें बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन दोस्तों इससे पहले आपको ज़रूर चेक कर लेना है कि क्या आपके स्टेट में bina rto गए learner licence के लिए आवेदन करने की जो सुविधा है वो उपलब्ध है या नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा और इसी तरह की जानकारी पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह के एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।